घरों की सजावट में सीपियों से बने आईने, जूमर, तोरन और कई खुबसूरत सामान तो आपने देखे होंगी पर क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसा भी आईलेंड है जो सीपियों का बना है फेडियत नाम का ये आईलेंड पश्यम अफ्रीका में सेनेगल कोस्ट के पास है जो लकडी के ब्रिज से जुड़ा हुआ है लोकों के बीच ये शेल आईलेंड के नाम से बहुत फेमस है हर साल यहां हजारों ट्यूरिस्ट आते हैं इस आईलेंड पर करोडों सीपिया है और कहीं भी नजर दोडाने पर आपको बस सीपिया ही सीपिया नजर आएंगी सीपिया वास्तम में एक समुदरी जीब का खोल होती है जो कि उनके मरने के बाद लहरों से समुदर के किनारे पर एखटी हो जाती है इसका इस्तिमाल घरों की सजावट के सामान बनाने में होता है यहाँ पर इतनी सीपियों को जमा होने में सेकडों साल लगे है फेडियत आईलेंड में मकानों की दिवारें और रास्ते ही नहीं बलकि कबर भी सीपियों से ही बनी है ये कबर सजावटी होने की वज़े से खुब सूरत दिखती है इस आइलेंड पर मुसलिम और इसाई समधाय रहते हैं जो मॉल्यूकस का व्यापार करते हैं मॉल्यूकस एक मीट है जो सीपियों से निकाली जाती है इसलिए इस दिव पर करोड़ सीपिया नजर आती है आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें साथ इस चैनल को सबस्क्राइब भी करें नमस्का दोस्तो